Hello friends, welcome to study pre questions. इस वीडियो में हम आज कवर करेंगे झारखंड के भौगोलिक उपनाम से संबंधित सभी ऑब्जेक्टिव प्रश्न। और वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो हमारा चैनल स्टडी प्री क्वेश्चंस को सब्सक्राइब कर लें। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, झारखंड के किस शहर को छोटा नागपुर की रानी कहा जाता है? सही आंसर होगा नेतरहाट को। नेतरहाट की खूबसूरती के कारण इसे छोटा नागपुर की रानी या क्वीन ऑफ छोटा नागपुर कहा जाता है। नेतरहाट कहाँ है? तो यह लातेहार जिले में है और यह झारखंड का सबसे ठंडा स्थान भी है। इसके अलावा नेतरहाट में मैग्नोलिया पॉइंट भी है, जहाँ की सूर्यास्त के समय में बहुत ही मनोरम दृश्य देखने को मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, झारखंड के किस शहर को पहाड़ियों की मल्लिका कहा जाता है? सही आंसर होगा नेतरहाट को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, झारखंड के किस जिले को भारत की अभ्रक की राजधानी के नाम से जाना जाता है? तो भारत की अभ्रक की राजधानी के नाम से कोडरमा को जाना जाता है। झारखंड में उच्च कोटि का सफ़ेद अभ्रक पाया जाता है, जिसे रूबी अभ्रक कहते हैं, जिसके विदेशों में भी बहुत मांग है। इसके अलावा झारखंड में अभ्रक कोडरमा के अलावा हजारीबाग और गिरिडीह जिले में भी मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, झारखंड के किस शहर को भारत का पीट्सबर्ग कहा जाता है? सही आंसर होगा ऑप्शन बी जमशेदपुर को। जमशेदपुर में टाटा स्टील की स्थिति होने के कारण इसे भारत का पीट्सबर्ग कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, झारखंड के किस शहर को इस्पात नगरी कहा जाता है? सही आंसर होगा जमशेदपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हजार बागों का शहर किसे कहा जाता है? ये क्वेश्चन दारोगा मेंस परीक्षा 2017 में पूछा गया है। तो हजार बागों का शहर हजारीबाग को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, झारखंड के किस शहर को मोटरिस्ट पैराडाइज कहा जाता है?
सही आंसर होगा रांची को। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। झारखंड के किस शहर को छोटा नागपुर का प्रवेश द्वार कहा जाता है? सही आंसर होगा चतरा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 700 पहाड़ियों का क्षेत्र के नाम से कौन जाना जाता है? तो 700 पहाड़ियों के क्षेत्र के नाम से सारंडा को जाना जाता है। यह एक घने जंगलों और पहाड़ी क्षेत्र है। और सारंडा कहाँ है? तो सारंडा पश्चिमी सिंहभूम में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, झारखंड का कौन सा शहर कोयला नगरी के नाम से जाना जाता है? आसान क्वेश्चन है, एग्जाम में भी बार बार पूछा जाता है। सही आंसर होगा धनबाद। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मंदिरों का शहर के नाम से कौन जाना जाता है? सही आंसर होगा देवघर। देवघर को मंदिरों का शहर के नाम से जाना जाता है। देवघर में ही विश्वविख्यात वैद्यनाथ मंदिर है, जहां शिव के बारह ज्योतिर्लिंगों में से मनोकामना लिंग स्थित है। इसका निर्माण पूरनमल द्वारा किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मंदिरों के गांव के नाम से कौन जाना जाता है? सही आंसर है मलूटी या मलूती भी कहते हैं। ये कहाँ है? तो ये दुमका में है। यहाँ 108 छोटे बड़े मंदिर है, इसलिए इसे मंदिरों का गांव कहा जाता है। मंदिरों का शहर देवघर को कहा जाता है और मंदिरों का गांव मलूती को कहा जाता है। कंफ्यूज मत कीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, झारखंड के किस शहर को खेल नगरी के नाम से जाना जाता है? सही आंसर होगा जमशेदपुर को। इसके अलावा झारखंड का खेल नर्सरी के नाम से सिमडेगा को जाना जाता है। क्यों खेल नर्सरी के नाम से जाना जाता है? क्योंकि सिमडेगा से ही बहुत सारे हॉकी खिलाड़ी उभर कर आए हैं, जो कि विदेशों तक में अपना नाम कमाए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बंगाल की राजधानी के नाम से जाना जाता है?
सही आंसर होगा राजमहल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, झारखंड में किस जगह को सिटी ऑफ वाटरफॉल कहा जाता है? ये क्वेश्चन भी बहुत बार पूछा जाता है और इसका सही आंसर होगा रांची। रांची में अनेक छोटे बड़े जलप्रपात हैं, जिनमें से हुंडरू जलप्रपात, दसम जलप्रपात, जोन्हा जलप्रपात, सीता जलप्रपात आदि प्रमुख हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, झारखंड महादेव के नाम से कौन जाना जाता है? सही आंसर होगा बैद्यनाथ धाम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, झारखंड के किस शहर को खदानों का शहर कहा जाता है? सही आंसर होगा धनबाद। नेक्स्ट क्वेश्चन है, झारखंड के किस शहर को शहीदों का शहर कहा जाता है? सही आंसर होगा रांची जिला को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पंडो पुजारियों की नगरी के नाम से कौन सा शहर जाना जाता है? सही आंसर होगा वासुकीनाथ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस शहर को टिस्को और टेलको शहर के रूप में जाना जाता है? तो सही आंसर होगा जमशेदपुर। जमशेदपुर को टिस्को और टेलको शहर के रूप में जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कारखानों का कारखाना के नाम से कौन जाना जाता है? कारखानों का कारखाना के नाम से एचईसी को जाना जाता है, जो कि रांची में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का रूर एवं झारखंड का खजाना के नाम से कौन जाना जाता है? सही आंसर होगा छोटा नागपुर का पठार। रूर रूर जर्मनी का एक क्षेत्र है जो कि खनिज संपदा क्षेत्र है। जिस तरह छोटा नागपुर का पठार खनिज संपदा के लिए जाना जाता है, उसी तरह रूर जो कि एक जर्मनी का क्षेत्र है अपनी खनिज संपदा के लिए जाना जाता है। इसलिए छोटा नागपुर का पठार को भारत का रूर कहा जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का शेफील्ड के नाम से कौन जाना जाता है? सही आंसर है भेंडरा। पहले तो ये जान ले कि भेंडरा है कहाँ, तो भेंडरा आपका बोकारो जिले में है। भेंडरा छोटे छोटे लोहे लोहे एवं कुटीर उद्योगों के लिए जाना जाता है, इसलिए इसे भारत का शेफील्ड के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बंगाल का शोक से कौन जाना जाता है? तो बंगाल का शोक दामोदर नदी को कहा जाता है। यह झारखंड की सबसे बड़ी और लंबी नदी है, जिसकी लंबाई पाँच सौ बानवे किलोमीटर है। इसके पानी के अंश में कोयले का अंश भी पाया जाता है, इसलिए इसे सबसे झारखंड की सबसे गंदी नदी भी कहा जाता है या प्रदूषित नदी भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, झारखंड के किस शहर को कारखानों का शहर के नाम से जाना जाता है? तो कारखानों के शहर के नाम से जमशेदपुर को जाना जाता है। जमशेदपुर में टाटा स्टील के अलावा बहुत छोटे बड़े उद्योग हैं, इसलिए इस शहर को कारखानों का शहर के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, झारखंड का शिमला के नाम से कौन सा शहर जाना जाता है? ये क्वेश्चन भी जेपीएससी एग्जाम 2012 में पूछा जा चुका है। तो झारखंड के शिमला के नाम से रांची को जाना जाता है। क्यों जाना जाता है? क्योंकि रांची में भी हमेशा मौसम सुहावना रहता है और गर्मी के दिनों में भी गर्मी कम पड़ती है और ठंडी ठंडी हवाएं चलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का स्विट्जरलैंड के नाम से कौन जाना जाता है? सही आंसर है छोटा नागपुर। छोटा नागपुर को भारत का स्विट्जरलैंड के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बूढ़ा घाघ के नाम से कौन जाना जाता है? सही आंसर होगा लोध जलप्रपात को बूढ़ा घाघ के नाम से जाना जाता है। यह झारखंड के सबसे ऊंचा जलप्रपात है। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आप चैनल पर नए हैं तो हमारा चैनल स्टडी प्री क्वेश्चंस को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट मिलता रहे। Thanks for watching.